कि यूज़ें नमस्कार मैं हूँ आमें तो आप देखरों मेरा यूटीब चैनल ड्रिम सिटी ट्यूटर तो ड्रिम सिटी ट्यूटर में आपका स्वागत है आज हम लोग जो देखने वाले हैं वो है मोका प्रो तो मोका प्रो जो है वो मोका से थुरी सी एडवांस वर्जिन है मोका प्रो एंड ये एक प्लगिन है तो आप इस प्लगिन को कैसे यूज़ में ले सकते हो एंड देन इससे हम लोग बहुत ही अच्छी चीज़े बना सकते हैं इसमें जो है वो power mesh है mesh है and then आप इससे कुछ भी add on कर सकते हो like जैसे हम लोग देखते हैं ना कि मोकप्स वगरा बनाते हैं Photoshop वगरा में same thing हम लोग कर सकते हैं इसमें like t-shirt के उपर अगर अगर आप कोई design apply करना चाहते हो hand में कोई tattoo बनाना चाहते हो तो किसी भी तरकी अगर को design apply करना चाहते हो जहां पर mesh wrap होते हैं तो आप इस design को बहुत ही easy तरीके से बना सकते हो या apply कर सकते हो तो यह बहुत ही अच्छी and powerful tool है mocha pro तो चलिए सीधा चलते हैं अपने computer में and then देखते हैं कि mocha pro को किस तर से हम लोग यूज में लेते हैं तो सबसे first आपको करना क्या है यहां पर मेरे पास footage है जैसे कि मैं लेके आ चुका हो यहां पर आपको simple सा drag and drop कर देने हैं अपने मैं तुरह सा crop कर लेता हूँ I think three four seconds बहुत है कि किस तर से हम लोग use में ले सकते है mocha pro को तो मैं क्या करता हूँ यहां पर मैं three or four seconds तक यहां तक मैं जाकर इसको कर लेता हूँ crop see simple में आप जाओ right click and then trim कर लो तो मेरे पास already यह footage कुछ इस तर से हा रहा है जो कि आप देख सकते हो यहां पे and then मैं चाहता हूँ कि इसके जो t-shirt है या tops है उसके उपर में मैं कुछ apply करूँ कुछ जो mockups होते हैं वो मैं इसमें apply करो या कोई design है जो आपने बना रखे है उसको आपको show कराने है तो आप ले सकते हो तो सबसे first stop करो and then starting frame पे चले जाओ सबसे first frame पे आपको चले जाना है and then यहाँ पे आपको अपने layer को select कर लेना जो video track है तो मैंने इसको select कर रखा है and then आप scroll करो यहाँ पे scroll करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे effects and presets effects and presets में आपको ले लेना है यहाँ पे mocha okay search के through भी आप जाके ले सकते हो की search करो and then आप यहाँ पे mocha को ले सकते हो तो last class हम लोगों ने देखा था कि mocha AE को किस तर से हम लोग use में ले सकते हैं but मैं जो आज बताने वाला हूँ वो है mocha pro and then mocha pro जो है वो एक external manlook plugin है कि जो आपको third party plugin जिसको हम लोग भूलते है तो यह third party plugin है and then आपको इसको install करने पड़ेंगे तो मैं इसका link में share कर दूँगा जहां से आप mocha pro को download कर सकते हो and then use में ले सकते हो तो mocha pro को आपको करना क्या है यहाँ पे simple सा लेकर drag and drop कर दो अपने video footage के उपर में तो मैं यहाँ पे selection tool में जाता हूँ mocha pro को select करता हूँ and then drag and drop कर दिया मैंने अपने video footage के उपर में तो इस तरह से आपको drag and drop कर लेने है video footage के उपर में तो जैसे ही आप यहाँ पे select करोगे जिससे आप कुछ भी चीज को attach कर सकते हूँ and then वह भी आपके body के recording ही या फिर टी शेट के recording या किसी भी चीज के recording ही wrap create करता है and then यहाँ पे module आपको मिल जाते है renders मिल जाते हैं आप इसको ले सकते हो mat को ले सकते हो तो बहुत कुछ यहाँ पे आपको extra features मिलते है mocha pro पे अभी आपको करना क्या है mocha को click करो simple सा first click कर देना mocha को यहाँ पे तो first frame पे ले सकते हो कभी भी हम लोग चाहे हैं तो tracking को backward लेकर जा सकते हैं या forward लेकर जा सकते हैं कोई भी आप choose कर सकते हो तो मैं क्या करता हूँ अभी यहाँ पे मेरे पास first frame आ चुके हैं आपको यहाँ पे track में चाना है and then यहाँ पे सबसे first select कर लेने हैं आपको यहाँ से x spline just like a paint tool kind of thing है scroll से यहाँ पे आप zoom in zoom out कर सकते हो and then middle mouse button प्रेस करके आप तोड़ासा आप increase कर सकते हो size को भी जो कि possible नहीं था हमारा mocha जो AE है उसमें उसके लिए z and then x यूज करने परते थे हैं but यहाँ पे आप simple scroll से भी आप zoom in zoom out कर सकते हो and then middle mouse button जो है या scroll button उसको आप प्रेस करके आप इसको pan कर सकते हो या फिर move कर सकते हो चलो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे जाता हूँ access spline and then कुछ इस तरह से आप draw कर लो जैसे आपको दीख रहना ऐसे आप draw करते चले जाओ कि जहाँ पे भी आपको अपने images को attach करने हैं या place करने हैं उसको बहुत ही carefully आपको कुछ इस तरह से ले लेना है तो मैंने कुछ ऐसे दे लिया and then right click करके exit हो जाओ कुछ-कुछ चीजे यहाँ पे problem है इसको थोड़ा सा move करो देखो automatically tick हो जाते हैं तो थोड़ा सा proper way में आप करोगे तो यह सभी properly आपको यहाँ पे arrange हो जाएंगे यहाँ पे भी आप देख सकते हो तोड़ा सा नीचे यह भी है तोड़ा से drag करो and then यहाँ पे आप इसको tick कर सकते हो तो now everything is fine see यहाँ पे तो यह हम लोगों ने selection बना लिया है जहाँ पे मुझे attach करने है अपने image को या फिर logo को कोई branding करने है कुछ भी अब यह एक बार हो जाए तो आपको यहाँ पे enable कर लेना है mesh को अब देख सकते हो यहाँ पे mesh option है mesh को आपको click कर लेने है तो जैसे ही click करोगे तो आपके पास mesh available हो जाएंगे कुछ ऐसा उसके बाद आपको और किसी चीज पे भी यहाँ पे कुछ टचनी करने है आप आजाओ यहाँ पे यहाँ पे सबसे फर्स जो चीज आपको दीखने के लिए मिल रहा है वो है automatic इसको नहीं चाहिए click करो and then यहाँ से आपको select करने है uniform तो आपको uniform select कर लेना है first and then फिर से चले जाओ mesh size जैसे जैसे आप बढ़ा होगे mesh size आपके mesh जो है उसका density कम होता चला जाएगा मुझे इसमें क्या करना है आप 10 to 15 रखो हमेशा मैं हमेशा prefer करता हूँ कि मैं 15 ही रखो mesh के जो density है या फिर mesh के जो आपके subdivisions है वो कम रख सकते हो आप तो मैंने यहाँ पर 15 रखा हुआ है mesh के size को and then यहाँ पर जो आपको vertex है या वर्टिसाइस है वो आप कम कर लो या फिर disable ही कर लो मुझे नहीं चाहिए and then generate mesh कर लेना इतना कुछ करना होता है first आपको enable कर लेना मेश आपको generation mode में जाना है and then यहाँ पर आपको ले लेना uniform and then यहाँ पर आपको disable कर लेना है अपने vertices and splines को and then click कर देना है generate mesh को see तो एक बद generate mesh हो जाए कुछ ऐसा आपको दिखने के लिए मिलेगा तो यह हो जाने के बाद आपको simple सा tracking वाले को click कर दो तो यह T जो दिख रहा है click कर दो और थूरे से wait करो because of कि यह track करेगा completely आपके जो T-shirt है या फिर आपने जो पहन रखा है even though अगर आपके body में भी कहीं पर भी apply करने है तो उसको वो बहुत बेटर तरीके से track करना start कर देता है तो तुरह सा wait करना पड़ेगा हमें track होने के बाद मैं दिखाता हूँ हमारा tracking complete हो चुका है कुछ इस तरह से अब आप फिर से क्या करो यहां पे click कर दो means starting जो हमारा frame है ना उस start frame पे आजाओ एक बार यहां पे आ जाने के बाद आपको चले जाना है यहां पे step lies में and then step lies में जाने से पहले आप यहां पे frame जो है अपना planner को इसको enable कर ले ना कभी भी okay यह actually enable तो रहता ही है बट एक बार click करके रख दो okay and then आपको करना क्या है यहां पे जाने के बाद आपको करना है यहां पे mesh जो आपको mesh wrap मिल रहा है उसको आप ले लो and then यहां पे जो quality wise है उसको थोड़ा सा improve कर लो आप क्योंकि आपका यहां पे draft होता है तो draft मुझे चाहिए नहीं because of high quality मुझे यहां पे wrapping करने है तो आप यहां पे high ले लेना and then एक बार जब यह हो जाए दोई चीज़ अप्लाइ करने है एक mesh wrap को आपको enable करने है and then second आपको high में ले लेना है right and then अभी इसके बाद आप click करो यहां पे and then save कर लो तो जैसे click करोगे यहां पे start हो गया save हो आपके जो data है वो आपका save हो चुका है तो मैं एक दो बार click कर देता हूँ because of कि अगर ना हुआ हो properly तो at least हो जाए तो इसके लिए मैं एक दो बार click कर देता हूँ आपे चलो अब यह हो जाने के बाद आप इसको close कर दो because of कि हमारा जो काम है वो हो चुका है तो मैं यहाँ पे close करता हूँ and then आप देख सकते हो कि mocha में यहाँ पे वो आ चुके है right जो बहुत important छीज है वो है कि आपको इसकी copy बना लेनी है तो control D कर दो and then duplicate create कर लेना है and then जो duplicate हुआ है ना उसमें से आपको mocha pro को delete कर दो right तो अब देख सकते हो कि नीचे वाले जो मेरे जो layer है ना उस पे आपको mocha pro apply हुआ है and then इस पे mocha pro नहीं है अब ही आपको करना क्या है यहाँ पे चले जाओ control D के बाद आपके पास जो top वाले है उस पे आपको क्या करना right click करना है सबसे first and then चले जाना है यहाँ पे time and then click कर दो freeze frame को क्योंकि मुझे यह freeze ही चाहिए completely last तक मुझे freeze करके रखना है इस frame को इसके लिए आपको freeze option apply करना है and then आपको करना क्या है यहाँ पे right click करो and then जो आपके pre compose है उसको click कर दो and then यहाँ पे move all attributes वाले option को ले लेना यह हो जाने के बाद अब आप क्या करो इसी mocha pro के जो options हैं या फिर जो effects हैं इसको control c करो and then यहाँ पे जाकर control v कर देना right paste कर दो चलो अब मैं क्या करता हूँ इसकी अभी कोई जरूरत है नहीं तो आप इसको lock कर दो कोई problem नहीं lock कर देना आप and then double click कर दो इसकी उपर में double click करोगे तो आप सिदा चले जाओगे अपने precom के अंदर में and then यहाँ पे मुझे क्या करना है ना जो हम लोगों ने काम किया है मतलब इसकी उपर जो भी apply करने है कोई branding का या कुछ भी brand हो कुछ design हो आप कुछ भी apply कर सकते हो यहाँ पे तो मैं क्या करता हूँ मैं जाता हूँ project में and then project में आप देख सकते हो कि मेरे पास एक कुछ इस तरह की design है आप क्या करो इससे just drag and drop कर दो above this layer right तो आपको इसकी उपर ही लेने है कुछ ऐसा लेकिन मुझे लगता है इसकी size बहुत बड़ी है तो आपको यहाँ पे express कर देना is for skill and then इसकी size को तो तो एक कम कर दो right तो मैं कुछ इतना ही ले लेता हूँ यहाँ पे काफी है इतने size मैं रख लेता हूँ जहाँ पे भी आपको apply करने है वहाँ पे आप ले लो कुछ ऐसा तो मैंने कुछ इस तरह से design मैंने ले रखे है and then अभी आपको करना क्या है जब यहाँ पे design हो जाए यहाँ पे अपने जगह पे वह आ जाए तो आपको इस जो आपको नीचे वाले जो layer है ना वीडियो उसको आपको यहाँ से off कर देना है बस यह वाले जो design है ना सिर्फ वही मुझे चाहिए and then आ जाओ फिर से आपके main comp में right तो यह मेरा main comp है and then यहाँ पे आपको करना क्या है simple है बहुत pre comp को select करो and then फिर से आप चले जाओ effect and control में right आपको यहाँ पे mocha मिलेगा इसके नहीं यह वाले right and then यहाँ पे सबसे first आपको चलना है तो आपको सबसे first जाना mat पे right mat पे जाओ and then apply mat को click कर देना ठीक है ना यहाँ पे मैं क्या करता हूँ apply mat ले लेता हूँ first and then second thing कि मुझे यहाँ पे render को भी click कर देना है तो दो चीच आपको यहाँ पे enable करने है एक आपको apply mat करना है and then second आपको यहाँ पे render को enable कर लेना है यह बहुत important है and then यहाँ पे जाकर जो module है उसको आपको click करने ही यहाँ पे right तो module का मतलब है कि किस तरह की technique आप use कर रहे हो इसके उपर में तो मुझे चाहिए यहाँ पे stabilize wrap राइट तो आपको भी select कर लेना है stabilize wrap को आपको ले लेना है wrap quality कैसा होएगा तो obviously आपको यहाँ पे लेना है high quality because of कि मैं चाहता हूँ कि जो मेरी quality हो output हो जादा better निकल के सामने आए okay तो आपको यह लेना है and then अभी आपको करना क्या है सीधा अप जाकर आप देख सकते हो कि आपके जो play करो आप देखो जैसे यह आप यहाँ पे play करोगे तो आप देख सकते हो कि जो हमारा जो design है ना वो completely बहुत ही अच्छे तरीके से अपने टी-शेट पर stuck हो चुके है कुछ ऐसा right and then जैसे जैसे टी-शेट फोल्ड होंगे ना उसके accordingly वो क्या होगा wrap होना start हो जाएगा see fine कुछ ऐसा okay तो जिस तरह का भी आपको चाहिए होगा effect कुछ इस तरह के effects आप create कर सकते हो अपने after effects में I hope कि आज की class आपको अच्छी लगी होगी और आपने कुछ नया सीखा होगा तो पोका प्रो में आप टी-शेट में design supply कर सकते हो टाटूस वेगर बना सकते हो और अपने project को और भी जादा enhance कर सकते हो तो अपने project assignments and then show drills को और भी जादा improve कर सकते हो और enhance कर सकते हो तो ये था आज का हमारा topic और अगर ये topic अच्छी लगी है तो please like करें, subscribe करें and then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें मिलते हैं हम लोग after effects के new video में तब तक के लिए नमशकार, take care